Brought to you by Tecno Camon 30 series.
अब ये कौन नहीं जानता है किसी भी पार्टी में नंबर टू की लड़ाई होती है? ये कौन नहीं जानता है कि अगर अमित शाह और yogi adityanath नरेंद्र मोदी के बाद की लड़ाई होगी तो बिल्कुल होगी। योगी मास लीडर के तौर पर नरेंद्र मोदी के बाद सबसे बड़े नेता के तौर पर उभरे उभरे हैं।
सर, मैं यूपी के बारे में दो बातें समझना चाहूँगा। एक तो मेरा पहला सवाल यह है कि उत्तर प्रदेश के तमाम एग्जिट पोल्स में बीजेपी को वही मैंडेट या उससे बड़ा मैंडेट है जो 2019 में यूपी में मिला था बीजेपी और एनडीए को। लेकिन इस बीच में एक घटना हुई, अरविंद केजरीवाल जब बीच चुनाव में जेल से बाहर आए और उन्होंने कैंपेन शुरू किया तो सबसे पहला उन्होंने एक वार, वार किया बीजेपी पर कि बीजेपी अगर जीती तो yogi adityanath को हटा दिया जाएगा मुख्यमंत्री पद से, और इसकी चर्चा होनी शुरू हुई, यूपी में इसकी चर्चाएं हुई। ये चर्चा कितना कामयाब हुई, क्योंकि लगातार इस तरह की बातें चलती हैं कि यूपी दरबार और दिल्ली दरबार ये दोनों बहुत कनेक्टेड नहीं हैं, तो क्या आपको लगता है कि अरविंद केजरीवाल ने जब इस तरह की बात कही तो इसका कुछ नुकसान उत्तर प्रदेश में हुआ होगा? क्योंकि योगी समर्थक भी एक बड़ा वर्ग है उत्तर प्रदेश में, ब्रांड योगी के साथ भी भाजपा के समर्थक एसोसिएट करते हैं, तो क्या आपको लगता है कि इसका कुछ नुकसान हो, हुआ होगा या ये यूं ही हवा में कही गई बात थी?
देखिए, अरविंद जी के लिहाज से कहें तो पूरी तरह से हवा में कही बात है। अगर इस बात को सचमुच दम के तौर पर मानते तो ये अखिलेश यादव की कैंपेन का हिस्सा होता। इसको आप समझिए जरा, अरविंद जी का वहां कुछ स्टेक पर नहीं है। अरविंद केजरीवाल के सभी प्रत्याशियों की विधानसभा में जमानत जब्त हुई है, अरविंद जी का कोई स्टेक नहीं है। अरविंद केजरीवाल इस तरह की राजनीति करते हैं और सफलतापूर्वक करते हैं। अरविंद के पीछे भी एक बहुत बड़ा मतदाता समूह जो कहता है कुछ भी अरविंद गलत करें सही करें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अखिलेश यादव को पता है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि yogi adityanath को वो हटा देंगे या कोई भी उस तरह की समझदार है, तो इसका मतलब आप क्या कह रहे हैं? आप कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी प्रचंड बहुमत से आ रहे हैं। पहला जो सिद्धांत स्थापित हुआ वो हुआ। दूसरा क्या हुआ? हटा देंगे मतलब क्या हुआ? हटा देंगे मतलब है कि इन दोनों के बीच झगड़ा चला। अब ये कौन नहीं जानता है किसी भी पार्टी में नंबर टू की लड़ाई होती है? ये कौन नहीं जानता है कि अगर अमित शाह और yogi adityanath नरेंद्र मोदी के बाद की लड़ाई होगी तो बिल्कुल होगी। योगी मास लीडर के तौर पर नरेंद्र मोदी के बाद सबसे बड़े नेता के तौर पर उभरे उभरे हैं। और कमाल की बात यह है कि इस बार उसकी चर्चा बाद में हुई, अमित शाह भी ढेर सारी रैलियां कर रहे हैं, अपने आप को मास लीडर के तौर पर स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं और उसके साथ संगठन का जो काम अमित शाह कर रहे हैं कमाल का कर रहे हैं। तो आप अगर कहें कि अरविंद केजरीवाल ने जो किया, मैं एकदम सही मानता हूं, अरविंद केजरीवाल की जिस तरह की राजनीति है उसमें उन्होंने बहुत ठीक काम किया, लेकिन उसका यूपी में कोई इंपैक्ट हो जाएगा मुझे नहीं लगता। और सिर्फ यूपी में एक काम नहीं कर रहा है, आप राम मंदिर बना हुआ है, काशी विश्वनाथ धाम बना हुआ है, प्रयागराज में अभी फिर से अभी 24 का चुनाव खत्म होगा ना, तैयारी शुरू हो गई है, उसको भी जाके मीडिया के लोगों को देखना चाहिए। मैं तो उसी शहर का हूं, हमारा शहर दोगुना हो गया, और दोगुना इसलिए नहीं हुआ कि कोई उसको नरेंद्र मोदी yogi adityanath ने कर दिया, वो उतना बड़ा था, अतिक्रमण होते होते 15 मीटर की सड़क 7.5 मीटर की रह गई। ये छोटी छोटी चीजें नहीं समझ में आती।
और मुझे इसीलिए लगता है कि जब इस तरह से हम चुनाव देखते हैं तो कई बार लगता है जितने लोग, जितने बच्चे अपने गांव जाते हैं, जो दिल्ली रहते हैं, उत्तर प्रदेश के किसी हिस्से में जाते हैं, वाराणसी से आप आजमगढ़ और गोरखपुर चले जाइए। हम जब इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे तो हमारे साथ के लोग कहते थे कि यहां से जौनपुर, आजमगढ़, बलिया चले जाओ तो कॉम्बी फ्लाम खाओ, दर्द होने लगी थी पूरी शरीर। और अब आप सरसराते हुए पहुंच जाते हैं, जो प्रयागराज से वाराणसी का हाईवे है वो पूरी तरह से फ्री है, आप जाइए आराम से, दोनों तरफ रेलिंग लगी हुई है। अब आप इस परिवर्तन को अगर नहीं समझेंगे तो फिर आपको लगेगा कौन सी जाति कहां वोट करे, तो भैया जाति किसके पास, चलो जाति गिनो, सवर्णों का कोई वोट क्या हटेगा, क्या नहीं हटने वाला है। पिछड़ी जातियों में कौन है? पिछड़ी जातियों में आपके पास मौर्या, कुर्मी, कोयरी, कुशवाहा, पाल, निषाद, सब वोट जोड़ते चले जाइए। राजभर किसके साथ खड़े हैं? वो सब के सब भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं। और इसीलिए मुझे लगता है कि 2019 वो रिपीट होने जा रहा है, उससे बेटर भारतीय जनता पार्टी कर सकती है। इनकी अपनी मुश्किल 15 से 17 सीटों पर इतने घटिया प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी ने दिए, चयन बहुत खराब है। मैं बार बार ये कहता हूं कि ये कांधे पर खींचकर कितनी बार ले जाएंगे, ये इतने घटिया प्रत्याशी नहीं दिए होते तो मुझे भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में 75 से 80 दिख रही, 15 से 17 सीटों पर बेहद खराब चयन है। अब होगा वही राम लहर, मोदी जी, डेवलपमेंट का काम, वो सब चल जाएगा।
तो सर, जब आपने यूपी का एक फिगर दे दिया है तो कुछ दिन पहले योगेंद्र यादव जी भी मंच कार्यक्रम में थे, उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में वो 50 से बावन भाजपा को अधिक जाते नहीं देख रहे हैं और थोड़ी सी लहर टाइट हो गई तो 40 सीट पर जा सकती है। आपका इस डेटा पर क्या कहना है?
देखो भैया, ऐसा है, हम भले ये बाल रंगाते नहीं तो उम्र ज़्यादा लगती है, हमारी उम्र है बड़ी कम। और जब हम पत्रकारिता में आए, 98 में मैं जर्नलिज्म में आया, तो योगेंद्र भाई को तो हम तब से देख रहे हैं, बता रहे हैं, और चुनाव उनका कौन सा सही निकलता है बताओ ना। हम तो कह रहे हैं कि तक वाले इसका एक करें कि योगेंद्र यादव ने इस चुनाव में ये कहा था, इस चुनाव में ये कहा था, इस चुनाव में इतनी सीट दी, एक भी सही निकले तो बताओ। उत्तर प्रदेश में क्या कहा था? हमने पिच तैयार कर दी है। क्या हुआ? अखिलेश बेचारे पिच में नहीं खेल पाए। उसके बाद वो अखिलेश यादव को गालियां दे रहे हैं। मुझे लगता है कि योगेंद्र जी या कोई भी व्यक्ति, कल को मैं भी अगर राजनीति करने लगूं, अभी मैं विशुद्ध पत्रकारिता कर रहा हूं, लेकिन कल को अगर मैं राजनीति करने लगूंगा तो मेरे हित अहित जुड़ जाएंगे। अगर चार नेता के यहाँ सुबह में जाके बैठने लगूं तो उसकी बात मेरे दिमाग में गूंजेगी, अरे यार उससे तो मेरा संबंध है, तो चलो उसके लिए थोड़ा सा हम अच्छा बोल देते हैं। अभी मेरे ऊपर ये बैगेज नहीं है, अच्छा हो या बुरा हो, गलत हो, सही हो, हो सकता है कि देखने वाले मुझे कहें कि अरे तो भाजपा के पक्ष में बोल रहा है, 375 से 400 बोलूंगा तो भाजपा के पक्ष में देखोगे ना, लेकिन मैंने तो तब भी बोला था आएगा। मैंने 2019 के लोकसभा में बताया था कि 60 प्लस माइनस फाइव आज भी पड़ा हुआ है, यूट्यूब पे जाके देख लीजिए। सवाल यह है कि आप पॉलिटिकल बैगेज के साथ पॉलिटिकल एनालिसिस करेंगे तो आप धोखा कर रहे हैं, बेईमानी कर रहे हैं। योगेंद्र जी बड़े व्यक्ति हैं, मैं उन पर टिप्पणी नहीं करूंगा।
आपने उत्तर प्रदेश की जातियां गिनवाई हर्ष भाई, तो ये एक्सिस माई इंडिया का डाटा कहता है कि जाटव इंडिया गठबंधन को जो वोट मिले, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जाटव सात परसेंट ज़्यादा मिला पिछली बार से 2019 से, नॉन जाटव चौदह परसेंट ज़्यादा मिला, मुस्लिम तो इंटैक्ट चौदह परसेंट नहीं, चौदह परसेंटेज पॉइंट, कुर्मी जो है तेरह परसेंटेज पॉइंट ज़्यादा मिला, लोध छः परसेंटेज पॉइंट ज़्यादा मिला, जाट बारह परसेंट परसेंटेज पॉइंट ज़्यादा मिला, आ, इसके बाद बचा हुआ ओबीसी छः परसेंटेज पॉइंट ज़्यादा मिला इंडिया गठबंधन को। तो ये अगर बढ़ोतरी हुई है, नॉन नॉन यादव ओबीसी अखिलेश यादव को मिल रहा है, जाटव अखिलेश यादव को मिल रहा है, तो चलिए मान लिया कि ये चुनाव गुजर गया या कल नतीजे आने हैं, आपको लगता है कि आगे विधानसभा चुनाव भी आना है, तो आपको लगता है कि बीजेपी की जड़ों में कहीं ना कहीं कुछ मट्ठा तो डाल रहे हैं अखिलेश यादव?
देखिए, अगर कंसिस्टेंट रहेंगे तो इसका असर होगा। आप ये नहीं चलता है, वो जो हम लोग देशज में कहते हैं ना कि तड़ी मार के भाग गए, लड़ाई नहीं होती। लड़ाई के लिए अखाड़े में उतरना पड़ता, जरा चार छह दांव चलना पड़ता, चार छह बार पटकाएंगे भी, चार छह बार पटकेंगे भी। ये नहीं होगा कि तड़ी मार के भाग गए और उसके बाद कह गए हमने तो उसको तड़ी मार दी थी, तो भैया क्या हुआ, फिर वो वहीं वो खड़ा हुआ मैदान में, आप तो भाग खड़े हुए। उत्तर प्रदेश में अगर आप ये कह रहे हैं कि जाटो वोट कितना बताया आपने, सात परसेंटेज पॉइंट शायद आपने बताया, जब मायावती जी पूरी की पूरी उनके साथ थी और तब वो कुछ नहीं कर पाए भारतीय जनता पार्टी का, तीन लाख, ढाई लाख, दो लाख, ये अंतर है।
जी, सात परसेंटेज।
हां, इस बार ये जरूर मैं देखता हूं भारतीय जनता पार्टी की जीती हुई सीटों में जो अंतर होता है वो बहुत घटने वाला है। और फिर से मैं कह रहा हूं, मुझे नहीं समझ में आता है कि इतना डिसरप्टिव पॉलिटिक्स, अमित शाह, नरेंद्र मोदी पूरी की पूरी गुजरात कैबिनेट बदल देते हैं, मुख्यमंत्री बदलते हैं, क्या उनको मुश्किल थी कि उत्तर प्रदेश में जिन प्रत्याशियों को वहां के लोग उनके भाजपा के समर्थक कह रहे थे कि इनको हटाना चाहिए, उनको क्यों नहीं बदल पाए? और बहुत मक्खी पे मक्खी बिठाई है, यानी शायद वो थोड़ा जिसको कहते हैं ना कि डर था कि कहीं कोई भी समीकरण नहीं टूटना चाहिए, उसका लाभ भी होता है, लेकिन वो सारी चीजें उनके ध्यान में थी। और अखिलेश यादव के साथ जब मायावती जुड़ी, उससे बड़ा कॉम्बो उत्तर प्रदेश की राजनीति में नहीं हो सकता। और एक दो बातें आपको बताऊं, आपके साथ लोग हों, कौन सी फोटो आई थी आपको याद है विधानसभा के समय? कृष्णा पटेल जी बीच में बैठी थी, महान दल वाले केशव देव मौर्य बैठे हुए थे, जो जिनको उत्तर प्रदेश की भाषा में पियरका चचा कहते हैं, ओम प्रकाश राजभर जी बैठे थे। ये तो वो बढ़िया दृश्य दिख रहा था। अब क्या है, केशवदेव कह रहे हैं, केशवदेव मौर्य कह रहे हैं, वैसे मौर्य की राजनीति आज की तारीख में स्वामी प्रसाद मौर्य या केशव प्रसाद मौर्य के पास है, लेकिन केशवदेव मौर्य महान दल वाले कह रहे हैं कि बेटा हमारी सीट पे जौनपुर में पूछा नहीं किसको दे दिया, बाबू सिंह कुशवाहा को दे दिया। अब ये चीजें, पल्लवी पटेल राज्यसभा चुनाव के समय कहती कि अरे ये तो कहीं है ही नहीं, किसकी बात कर रहे हैं अखिलेश यादव? उनके अपने लोग आरोप लगा लगा के निकल के स्वामी प्रसाद मौर्य रामचरितमानस रामायण सब पर गाली दे के एक बड़े वर्ग को समाजवादी पार्टी से विमुख कर दिए, उसके बाद वो भी विमुख हो लिए।
तो आपके पास लोग बचे हैं क्या? आप जिसकी जिस अम्ब्रेला लीडरशिप की बात मुलायम सिंह यादव करते थे, जिनके अगल बगल एक से एक नेता हुआ करते थे, कोई जाति नहीं थी, वो भले यादवों के नेता थे, वो भले पिछड़ों के नेता थे, लेकिन कोई ऐसा क्षेत्र नहीं था जहां अलग अलग नेता ना हो। अब अखिलेश यादव के साथ वो स्थिति नहीं दिखती। इसीलिए मुझे लगता है कि अगर कंसिस्टेंट रहेंगे, उनको लगेगा कि राजनीति पांच साल दस साल में कुछ देती है, ऐसा नहीं है कि चुनाव के छह महीना पहले तैयार हुए। और आप सोचिए ना, अभी तो मध्य प्रदेश राजस्थान विधानसभा चुनाव के समय क्या कह रहे थे वो अखिलेश वखिलेश, वो उनको कह रहे थे कि अरे क्या है चालू चिरकुट पार्टी। ऐसे भरोसा नहीं बनता है। आप सोचिए नरेंद्र मोदी अमित शाह को नीतीश कुमार की पार्टी ने क्या क्या नहीं कहा, लेकिन आपको कोई इस तरह का अपमानजनक व्यवहार नहीं पता होगा। जो छुटभैये नेता कहते भी थे उनको मीटिंग में अमित शाह डांट देते थे कि अब दोबारा ये काम करना नहीं। और ऐसे ढेर सारे उदाहरण हैं बिहार की बैठकों में। तो मुझे लगता है राजनीति थोड़ा समय लेती है और उसके लिहाज से रिश्ते पकाए जाते हैं। जब वो पक जाते हैं तब नीचे वालों को भरोसा होता है, वरना होगा वही कि दोनों नेता बैठे हैं, बाहर उनके समर्थक खड़े हैं, कहें अरे ठीक है भैया के साथ चले आए हैं, ये तो बड़ा चोर आदमी है। तो ये वाला नहीं चलता है, मतलब ये समझिए जरा इसको। और ये उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव वाले गठजोड़ में यही हो रहा है।